सुशान सिंग राजपूत की हत्या के बाद कई चीज़े बाहर निकल के आई हैं कुछ मैंने इंटर्विउस पड़े हैं कुछ डिरेक्टली भी बात की है तो उनके पीता जी का कहना है कि वो फिल्म इंडस्ट्री में हो रही कैसे कत्रा कत्रा कर कि उनका दिमांग तोड़ा गया है उनको मारा गया है तो आईटम आप इस नहीं लिखते हैं क्विश्वार्ण तो जी लिखते लोता रहा कि यह सुटकी को wysi इस्क्रिप्शन पूरी दी जाएगी मगर नाम नहीं लिखा जाएगा 23 ऑगस्ट 2017 को बॉलीवूड लाइफ सुषान के बारे में लिखता है कि वो जब भी सेक्स करता है तो सिर्फ अपने ही गाने सुनता है वो सबसे बड़ा नार्सिस्ट है 16 दिसंबर 2016 में मुंबई मिरर ल अब जेल जा सकता है और ऐसी नाजाने कितने अंगिनत जूट और यह जो बुद्धी जीवी जर्लिस्ट है यह जो चील का हुए गिद है जो मुवी माफिय के पाले हुए है यह इसको मेंटल इमोशिनल साइकोलोजिकल लिंचिं को जर्नलिजम कहते है मेरे बारे मेरे बारे या कि इसकी फिल्म को बैंग किया जाए फ्लॉप किया जाए आपको तेन हजार जर्नलिस्ट गैंग अप होते हैं एक अकेली लड़की पर उसकी इमोशनल लिंचिंग करते हैं सरयाम और यह समाज कुछ नहीं कहता है कानून कुछ नहीं कहता है मैंने उनको उन पर केस करने क कोशिश की मगर एक महीने बाद हो गाइब हो गए मेरी फिल्म रिलीज हो गाइब हो गए तो मेरा कहने का मतलब यह है कि अगर यह समाज जिस अन्याय की बुनियाद पर खड़ा है और कभी आवास नहीं आप यह पढ़ते हैं चटकारे लेते हैं कभी आपने सोचा है कि कभी नेपो किड्स के बारे में यह क्यून नहीं लिखा जाता है तो यह अन्याय का फंदा आपके बच्चों के गले में लटका मिलेगा इसलिए जब तालियां बजेगी और सीठियां बजेगी तब आपको पता चलेगा किया किया गुजरती होगी